Friends, जब भी आप किसी व्यक्ती से स्वास्थे को लेकर किसी घरेलू रुसखे के बारे में बात करते हैं, तो आपको सबसे पहले जो चीज़ सुने में आती है उसका नाम है नीम्बू पारी. कि क्यों नीबू पानी पीने के अनेग फायदे हैं, नीबू पानी को अगर देसी कोल्डिंग कहा जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं होगा प्रोटीन, कार्बो हाइलेट्स, विटैमिन्स और मिनल्स से भरपूरी है, पेस सहत और संदरी से जुड़े इतने फायदे देता है जितने आप सोच भी नहीं सकते इसलिए आपको भी दिन की शुरुआत गरम नीबू पानी पीने के साथ करनी चाहिए नीबू पानी के फायरे वजन कम करने में पाचन को सही रखने में और तुच्छा को निकारने के लिए बैस्ट है फ्रेंट्स नीबू में कई पदात पाये जाते हैं जिसमें विशेश का सिट्रिक एसिड, कैल्शियम, मिगनीशियम, विटामिन C, पैक्टिन और लिमोनिन जो के प्रतिरक्षा तंतर को मजबूत बनाते हैं और हमें सरक्रमन से लड़ने के खिशमता प्रदान करते हैं जिहां डेयर फ्रेंट्स में हूँ डॉक्टर सीमा गुप्ता एक आयर्विधिक डॉक्टर और आज के विडियो में चानते हैं गरब नीबू पानी पीने के दस सबसे अच्छे स्वास दिलाब और साथ ही जादा नीबू पानी पीने के नुकसान के बारे में वैसे भी फ्रेंट्स आज कल 21 दिन के लॉक्टाउं के चलते हम घर पर बैठे खाप भी ही रहे हैं जिससे डाजेशन प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं साथ ही हमें इमिनेटी बढ़ाने के भी जरूरत है तो फ्रेंट्स वीडियो को लाज सक जरूर देखिए और अगर आप मेंसे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे अप्टेट्स पाथते रहने के लिए तो सबसे पहरे जानते हैं नीमबू पानी पीने के फायदे फ्रेंट्स नामबर वन ताजगी का एहसास नीमबू पानी पीने से ताजगी का एहसास होता है और अगर दिन के शुरुवात इससे की जाए तो सारा दिन ताजगी बनी रहती है सुभे नीम्बू पानी का सेवन करने से यह ना सिर्फ आपको तरो ताजा रखता है बलकि इससे हमें कई अन्य लाब भी मिलते हैं और इन लाबों के बारे में जानने के बाद आप अपमें दिन की शुरात नीम्बू पानी के साथ करना पसंद करेंगे फ्रेंड्स इम्मिनिटी बढ़ाता है नीम्बू पानी बायो फ्लेविनोलिट्स विटामिन सी और फाइटो न्यूट्रेंट्स का बहतर स्रोथ है जो शरीर की इम्म्यून सिस्टम को बढ़ाने में मदद करता है इसमें मौजूद आविश्यक विटामिन और मिनल शरीर के अनर्जी लेवल को बढ़ाने में मदद करते हैं फ्रेंट्स नेक्स वजन कम करें यह वजन खटाने में उप्योगी होता है सुबह सुबह नीबू पानी पीने से शरीर के अतरिक वजन को कम किया जा सकता है लीवर में मौजूद कई विशाक पदाश शरीर के मेटाबॉलिसम पर असर करते हैं जिससे शरीर में फैट बढ़ जाता है नीबू पानी इन टॉकसिंस को हटाने में लीवर की मदद करता है फ्रेंट्स नेक्स स्वस्थ तोचा के लिए सुभे नीबू पानी पीना तोचा संबंदी समस्याओं में लाबकारी होता है नीबू पानी पीने से जूरियां ब्लाक हैट्स और पिंपल के निशान तक गायब हो जाते हैं इसमें मौझूद विटामिल सी और एंटि आक्सिडेंट्स तोचा की कोशिकाओं को सुरक्षिद दाग हलके और तोचा को अल्टर वॉयलेट किरनों से दूर रखते हैं फ्रेंट्स नेक्स पाचन करिया दुरूस्त रखता है निबू के रस में मौझूद हाइड्रोक्लॉरिक एसिड पाचन तंतर को ठीक रखता है साथ ही है एसिरिटी और गठिया के खत्रे को भी कम करता है जो लोग अक्सर पाचन तंतर समंधी समस्याओं जैसे जलन और गैस की समस्यादी से परशान रहते हैं उन्हीं निया में त्रूप से सुभे निबू पानी का सेवन करना चाहिए इसमें मौझूद विटामिन सी शरीर में पैप्टिकल सर नहीं बनने देता फ्रेंड स्नेक सांसों की दुरगंद हटाए निबू कारण सांसों की दुरगंद को दूर करने का काम करता है बैक्टिरिया को भी खतम करता है जिन लोगों को सांसों की दुरगंद की समस्या है उनको बिना देरी के इसको अपनाना चाहिए फ्रेंड स्नेक संक्रमनों से बचाओ निबू में एंटि आउक्सडेंट्स और विटामिन सी की भरपूर मात्रा शरीर की इम्मिनिटी को बढ़ाती है जिससे आप रोगों और संक्रमनों से दूर रहते हैं इसमें मौजू सैपोलिन नामकततु शरीर को फ्रू से बचाने में मदद करता है इसके अलावा यह श्वास समंधी रोगों को भी दूर करता है सुभे सवेरे नीबू पानी पीने का सबसे महतुपन फायदा यह है कि यह किड्नी स्टोन से रहत देता है नीबू पानी पीनी से शरीर रिहाइडरेट रहता है और यह यूरिन को पतला रखने में मदद करता है साथ ही है किडिनिस दोन बनने के खत्रे को कम करता है नेक्स नेक्स डायबेटीज में फायदे मन्द नीबू पानी हाई शुगर वाले ड्रिंक और जूस का बहतर विकल्प है खास्तों से उन लोगों के लिए जिनें डायबेटीज है यह शुगर को कंट्रोल रखते हुए शुरी को रिहाइटेट करता है नेक्स डायबेटीज में पाय जाना वाला पोटाशियम हिदे रोगों के लिए काफी फायदे मन्द होता है नेक्स तनाव और ब्लेट प्रेशर कम करें सुबह नीबू पानी पीने का एक फायदा यह भी है कि इससे ब्लेट प्रेशर को कम करने के गुन के साथ ही तनाव डिप्रेशन और अफसाथ को कम करने वाले गुन भी पाय जाते है साथ हाई ब्लड प्रेशर चक्कर आना और उल्टी में नीम्बू पानी उप्योगी होता है फिर्ट स्नेक्स लीवर को मजबूत रखता है नीम्बू के रस में सिट्रिक एसिड पाया जाता है जो कि एंजाइम्स को सही तरीके से काम करने में मदद करता है यह लीवर में मौजूद विशायले त्थों को बहार निकालने काम भी करता है फिर्ट स्नेक्स सूजन कम होती है नीम्बू में आपके चोड़ों से यूरिक एसिड हटाने के एक शमता होती है यूरिक एसिड शरीर में सूजन होने का एक बड़ा कारण होता है पेंट स्नेक्स दिमाग की शक्ति बढ़ाता है, पोटेशियम और मेगनीशियम के उच्छ स्तर का हमारे दिमाग और तंतर का स्वासेबस कारात्मक प्रभाव करता है, नीबू पानी आपको वह शक्ति दे सकता है जो आपको अवसाद और तनाव का सामना करने के लिए चाहिए इससे मानसिक्स पष्ठता आती है और ध्यान एकागर करने में मदद मिलती है, इसलिए ये ड्रेंक्स, स्टूडिन्स और दिमागी काम अधिक करने वालों के लिए अम्रिज से कम नहीं है फ्रेंट्स नेक्स्ट कैफीन से दूरी, कुछ लोग सुबह गुनगुना नीबू पानी पीकर कैफीन के आदत से चुटकारा भी पा लेते हैं, ये आपके शरी को एक कप काफी जितना ही बूस देता है, जिन लोगों की सहत पर कैफीन का नकारात्मक परभाव पड़ता है, उनके लिए एक फायरे मन्द विकल्प है, तो फ्रेंट्स जब किसी चीज़ के इतने फायरे हों, तो उसे जरूर यूज करना चाहिए, पर एक्सेस आफ एवरिटिंग इस बैड, ज्यादा नीबू पानी पीने के कुछ नुकसान भी हो सकते हैं, आईए जानते हैं, फ्रें स्ट्रॉ से ही पीना चाहिए, फ्रेंट्स नेक्स पेट खराब हो सकता है, अगर आप बहुत ज्यादा नीबू का रस पीते हैं, तो आपका पेट खराब हो सकता है, क्योंकि खाने को पचाने वाले एसिड की माता ज्यादा होने से पेट में दर्द और जलन की समस्या बढ़ इसड वापिस इसोफेगस में आ जाता है, तो सीने में चलन होने लगती है, फ्रेंट्स बार बार पेटाब जाना, यदि वजन घटाने के लिए बहुत जादा गुनगोने पानी में नीबू में लाकर पी रहे हैं, तो आपको बार बार पेटाब जाने की समस्या हो सकती है, बार बार पेशाप जाने से शरीर में पानी की कमी हो जाती है इतना ही नहीं नेबू पानी के ज़्यादा सेवन से पटेश्यम की कमी भी हो सकती है फ्रेंट्स नेक्स खोन में आइरन की अधिक मात्रा का होना नेबू में विटैमिन C की भरभूर मात्रा होती है लेकिन क्या आप चानते हैं यदि शरीद में ज़र से ज़्यादा विटैमिन C हो जाए तो यह iron को भी ज़्यादा एब्सॉर्ब करने लगती है और iron की अधिक माता शरीद के लिए हानिकारक साबित होती है फ्रेंट्स नेक्स माईग्रेन और एस्मा नीबू पानी के ज़्यादा सेवन से माईग्रेन हो सकता है जिन लोगों को एस्मा की समस्या है यदि वो भी नीबू पानी का ज़्यादा सेवन करते हैं तो उनकी समस्या और बढ़ सकती है friends next हडियां कमजोर होती है बहुत जाधा नेम्बु पानी पीने से एंटियां कमजोर हो जाती है क्योंकि नेम्बु में मौजोद ऐसिट का हडियों पर पुरा प्रभाव पढ़ता है friends next ऐसिडेकी समस्या बढ़ा देता है जिन लगों को गैस ऐसिडेकी समस्या है नीबू पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि नीबू पानी पीने से पाचन के लिए प्रभावित हो सकती है और इसे एसिडिटी और गैस की समस्या और बढ़ सकती है फ्रेंट्स आप चांते हैं दिन में कितनी मान नीबू का सेवन करें आप बेस्ट रिजर्ट्स के लिए दो दिन नीबू पानी के लेने के बाद बीच में एक दिन छोड़कर इसका सेवन करें तो बेस्ट रहेगा पूरे दिन में 20-30 ml यूज़ कर सकते हैं तो आई हो फ्रेंट्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी बने रहे आई वेद काई चैनल के साथ सब्सक्राइब करें आज ही और इसे अपडेट्स पाते रहने के लिए